Good morning students, welcome to the online classes. Today we discuss about class 10th subject science chapter number 16 universe and organic evolution. तो चलिए हम इस चैप्टर को भी स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन देखते हैं। तो इंट्रोडक्शन में हम देखें तो पहले के ज़माने में एक हाइपोथेटिकल थ्योरी के तौर पे ये माना जाता था कि जो हमारी अर्थ है वह अर्थ यूनिवर्स के सेंटर में है। क्या माना जाता था कि पूरे यूनिवर्स के सेंटर में हमारी अर्थ है। लेकिन बाद में एक साइंटिस्ट आए कोपरनिकस, उन्होंने प्रूव करके बता दिया कि हमारी जो अर्थ है वह यूनिवर्स के सेंटर में नहीं है। और उसके बाद वो जो हाइपोथेटिकल थ्योरी थी उसको डिस्कार्ड कर दिया गया, मतलब अमान्य कर दिया गया, जिसको नहीं माना गया। लेकिन जब बात आई 1917 की, तब अल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपनी एक थ्योरी दी थी। उस थ्योरी को कहा गया स्टेशनरी यूनिवर्स थ्योरी। और इस थ्योरी में उन्होंने ये चीज़ बताई कि जब हम दिन के वक्त ऊपर स्काई में देखते हैं तो हमको वहाँ पे केवल सन और मून, इनके अलावा हमको कोई चीज़ नहीं दिखाई देती, और हमको अपनी अर्थ पे दूसरी सारी जो चीज़ें दिखाई देती है वह ओनली सनलाइट के कारण ही दिखाई देती है। लेकिन जब हम रात के वक्त स्काई को देखते हैं तो हमको वहाँ पे बहुत सारे प्लेनेट दिखाई देते हैं, इन्फिनिट नंबर के स्टार्स दिखाई देते हैं और बहुत सारे क्लस्टर्स बॉडी और हमको विजिबल होती है, और इसी को यूनिवर्स कहा जाता है। और सबसे बड़ी बात कि हम जो यूनिवर्स की स्टडी करते हैं वह कहलाती है कॉस्मोलॉजी। कॉस्मोलॉजी की बात करें तो कह सकते हैं कि साइंस की ऐसी ब्रांच जिसमें केवल यूनिवर्स की स्टडी की जाती हो उसको कॉस्मोलॉजी कहते हैं। और अर्थ जो है हमारे यूनिवर्स का बहुत बहुत छोटा एक पार्ट है, very very small part of the universe, है ना। तो आगे हम बात करते हैं इंडियन कॉस्मोलॉजी की। इंडियन कॉस्मोलॉजी क्या है कि Indian cosmology is the study of origin of the universe with Indian thought, कि हम अपने भारतीय विचारों से कह सकते हैं कि यूनिवर्स की ओरिजिन कैसे हुआ, उसकी उत्पत्ति कैसे हुई, वो सब इंडियन कॉस्मोलॉजी में कहलाते हैं। It has been discussed in Indian culture since Vedic time, जिसको हम वैदिक टाइम से डिस्कस करते आ रहे हैं। और अगर हम वैदिक टाइम की बात करें तो वैदिक टाइम में एक हमारे ऋषि थे सैगा ऋषि। उन्होंने क्या किया था, वैदिक समय में ही यूनिवर्स का जो ओरिजिन हुआ था, उसकी उत्पत्ति हुई थी, उसके बारे में उन्होंने बताया था। किसमें बताया था? ऋग्वेद में। और उसमें भी कौन सी चीज़ थी? नासदीय सूक्त। इससे रिलेटेड दोस्तों आपके क्वेश्चन बन सकता है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि वैदिक टाइम में सबसे पहली बार यूनिवर्स के ओरिजिन से रिलेटेड बात किसने कही थी और कहाँ पे कही थी, तो आपको बताना पड़ेगा। सेगा ऋषि जो थे उन्होंने ऋग्वेद के अंदर नासदीय सूक्त जो है उसमें यूनिवर्स के ओरिजिन से रिलेटेड बात कही थी। कब? वैदिक टाइम में। लेकिन स्वामी विवेकानंद ने क्या बताया था? उन्होंने वैदिक नॉलेज के अनुसार हमको ये चीज़ बताई कि जो कॉन्शियसनेस होती है वह कॉन्शियसनेस ने ही हमारी यूनिवर्स को बनाया है, जो मल्टीप्लाई होके एक से अनेक बने थे। याद रखना, उन्होंने क्या कहा कि एक कॉन्शियसनेस ही थी पहले यूनिवर्स में जिसने मल्टीप्लाई होके एक से अनेक कॉन्शियसनेस को बनाया। ये किसने कहा था? स्वामी विवेकानंद ने। याद रखना, कॉन्शियसनेस से रिलेटेड बात किसने कही थी? स्वामी विवेकानंद ने। और लास्ट में उन्होंने ये चीज़ कही कि हमारे अर्थ पे जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं वह सभी उसी एक कॉन्शियसनेस का ही पार्ट है। आगे जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों वो है थ्योरी ऑफ बायोसेंट्रिज्म। है क्या? जरा देखें। सबसे पहले ये दी किसने थी? तो थ्योरी ऑफ बायोसेंट्रिज्म जो थी वह एक नोबेल अवार्ड विजेता रॉबर्ट लॉन्जा ने, जो एक अमेरिकन साइंटिस्ट थे, उन्होंने 2007 में एक एस्ट्रोलॉजर बॉब बर्मन के बर्मन के साथ मिलकर दी थी। याद रखना, बायोसेंट्रिज्म जो थ्योरी है उसको दो साइंटिस्ट ने दिया था। एक तो थे रॉबर्ट लांजा और एक थे बॉब बर्मन। बॉब बर्मन जो थे वह एक टाइप के एस्ट्रोलॉजर थे, जबकि रॉबर्ट लांजा एक अमेरिकन साइंटिस्ट थे और इन दोनों ने दिया था। और इन दोनों में भी नोबेल अवार्ड किसको मिला था? रॉबर्ट लांजा को। According to the theory, biology is the central driving science of the universe. World is created for growth and development of life. और इस थ्योरी के अकॉर्डिंग ये चीज़ बताई गई है कि हमारे जो लाइफ है, बायोलॉजी जो है, वह कह सकते हैं हमारे साइंस का कंप्लीट सेंटर है। और यूनिवर्स और वर्ल्ड की क्रिएशन क्यों हुआ है? ताकि इसके ऊपर लाइफ ग्रोथ कर सके और डेवलपमेंट उसका हो सके।
और साथ में इन्होंने ये भी चीज़ बताई कि जो कॉन्शियसनेस है वो भी एक राइट पाथ है समझने के लिए कि यूनिवर्स का ओरिजिन कैसे हुआ। लेकिन अगर हम लाइफ को ही नहीं देखेंगे, अगर हम जीवन को ही नहीं देखेंगे, तो हम किसी भी तरीके से समझ ही नहीं पाएंगे कि यूनिवर्स किस तरीके से ओरिजिन हुआ है उसका, या वह डेवलप कैसे हुआ है। इसको हम सिंपल लैंग्वेज में ये चीज़ कह सकते हैं कि जो बायोसेंट्रिज्म थ्योरी है उसमें उन्होंने ये चीज़ बताई थी कि पूरे यूनिवर्स की जो उत्पत्ति है वह जीवन के लिए ही हुई है, कि अगर कोई लाइफ पॉसिबल ही नहीं होती तो यूनिवर्स जो है उसका कोई अस्तित्व ही नहीं होता। तो उन्होंने बायोलॉजी को या लाइफ को सबसे बेस्ट बताया था। Also it involve physical and philosophical theories. इसके अंदर कई फिजिकल और फिलोसॉफिकल थ्योरी को इन्वॉल्व किया गया है। आगे हम बात करें कि जो बायोसेंट्रिज्म की थ्योरी थी इसमें दो चीज़ें आपको मिलती है, एक आती है सर्टेन, एक आती है अनसर्टेन। सर्टेन का मतलब होता है कि बायोसेंट्रिज्म की जो थ्योरी है यूनिवर्स के ओरिजिन से रिलेटेड, कि उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो पॉसिबल हो सकती है, तो वो सब थ्योरीज आती है सर्टेन थ्योरी में, और बहुत सारी चीज़ें जो पॉसिबल नहीं होती वो आती है अनसर्टेन थ्योरी में। और इसी बायोसेंट्रिज्म की थ्योरी से हम क्या जान सकते हैं कि the organism represent its certain और अनसर्टेन बिहेवियर इन इंडिपेंडेंट फॉर्म, कि जो ऑर्गेनिज्म होते हैं हमारी अर्थ में वो दोनों प्रकार के बिहेवियर को बताते हैं, सर्टेन और अनसर्टेन बिहेवियर को भी बताते हैं स्वतंत्र रूप से। इसको केवल हम कह सकते हैं बायोसेंट्रिज्म की थ्योरी से ही जान सकते हैं। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वह है big bang theory. Big bang theory के बारे में हम बात करें तो सबसे पहली चीज़ तो ये बता दूं मैं आपको कि हमारे नेचर में या अर्थ पे जो यूनिवर्स का आ, कह सकते हैं ओरिजिन हुआ उससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड थ्योरी जो है वो बिग बैंग थ्योरी ही है। अभी भी माना जाता है कि बिग बैंग थ्योरी के अकॉर्डिंग ही हमारा यूनिवर्स बना होगा। तो it is able to explain the origin, evolution and growth. इसके ज़रिए हम ओरिजिन को, एवोल्यूशन को और ग्रोथ को सभी को समझ सकते हैं। The earth originated as a dense hot bulb. माना जाता था कि हमारी जो अर्थ है सबसे पहले वह सूरज का ही एक टुकड़ा थी, उसमें कह सकते हैं कि ब्लास्ट हुआ, ब्लास्ट होने के बाद वह उससे दूर जाने लगा और दूर जाने के कारण सन के अंदर ग्रेविटी थी और उस ग्रेविटी के कारण वह सन के चारों तरफ घूमने लगा। तो माना जाता है कि जो हमारी अर्थ है पहली बार जब सन से अलग हुई थी तो वह एक टाइप के आग का गोला थी जो डेंस हॉट ब्लॉब के तौर पे हमको मिलता है। धीरे धीरे ये जो आग का गोला जो था हमारी अर्थ, वो ठंडा होता गया और इसके ऊपर लाइफ पनपने लगी। और अर्थ के ऊपर बहुत सारे सब एटॉमिक पार्टिकल्स थे, वह भी एक दूसरे के साथ फ्रीज होने लगे, जुड़ने लगे और जुड़ने के कारण उनकी जो क्वांटिटी थी वो क्वांटिटी भी बढ़ने लगी। और माना जाता है बिग बैंग थ्योरी के अकॉर्डिंग कि जो पार्टिकल्स का फ्यूज़न हुआ था वह फ्यूज़न किसके कारण हुआ कि हमारे जो स्टार्स और गैलेक्सीज होती है उसके अंदर ग्रेविटी होती है और उनकी ग्रेविटी के कारण ये जो पार्टिकल्स थे वह आपस में फ्यूज़न हुए थे और कई मैसिव एलिमेंट जो थे वह सिंथेसाइज हो गए, जिससे हमारा जो स्टार्स बने और सुपरनोवा बने। तो ये जो थी ये थ्योरी थी बिग बैंग थ्योरी। नेक्स्ट जो हमारी थ्योरी है वह है एकपायरोटिक थ्योरी। एकपायरोटिक थ्योरी के बारे में बात करें तो इसको दिया किसने था? इसको दिया था पॉल स्टिनबर्ग ने, जो प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के छात्र थे। और इस थ्योरी में उन्होंने ये बताया था कि जो यूनिवर्स बना है वह यूनिवर्स टू थ्री डायमेंशन के चौथे डायमेंशन में मिक्स हो जाने के कारण बना है। याद रखें, इन्होंने डायमेंशन से रिलेटेड बात कही थी कि universe originated by collision of two three dimension universe with the four dimensional universe. और उन्होंने ये चीज़ बताई कि बिग बैंग थ्योरी से थोड़ी अलग चीज़ इन्होंने बताई थी कि जैसे आप किसी रबड़ को, रबड़ की फिल्म को खींचते हो तो रबड़ की फिल्म खींचने के बाद उसका कोई सेंटर पॉइंट आपको दिखाई नहीं देता कि इसका सेंटर यही होगा। उसी तरीके से इस यूनिवर्स का भी कोई सेंटर नहीं है। किसने कहा था? ये एक पायरोटिक थ्योरी के अंदर बताया गया था। आगे बात करते हैं कि हमारा जो अर्थ है वह एक टाइप का स्पेशल प्लेनेट है। क्यों है? इसके भी कुछ कारण हैं। क्या कारण है देखें। पहली चीज़ इसके ऊपर लाइफ है। सेकंड चीज़ यहाँ पे जो वाटर है वह लिक्विड फॉर्म में मिलता है। तीसरी चीज़ यहाँ पर ऑप्टिमम टेम्परेचर मिलता है, हमको अनुकूलित के तापमान मिलता रहता है। कह सकते हैं कि एडेप्टिव टेम्परेचर हमको मिलता है। चौथी चीज़ इसमें क्या बताइए कि इसका जो डिस्टेंस है अपने स्टार यानी सन से इतना है कि वह ज़्यादा गर्म नहीं है और न ही ज़्यादा कोल्ड है। और पांचवी चीज़, अर्थ स्पेशल क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं वह मल्टी सेलुलर टाइप के हैं, जो यहाँ पे अलग-अलग एडेप्टेशन के कारण अलग-अलग फॉर्म में आपको मिलती हैं। एनवायरनमेंट में भी कह सकते हैं कुछ पानी में मिलते हैं, कुछ हवा में मिलते हैं, कुछ मिट्टी के अंदर मिलते हैं। अलग-अलग उनको एनवायरनमेंट मिलने के कारण वो अलग-अलग टाइप्स के हमको मिलते हैं।
अगला जो हमारा टॉपिक आता है वह आता है फाइलोजेनी। फाइलोजेनी क्या है? It is the development history of any species, कि किसी भी स्पीसीज़ की डेवलपमेंट की जो पूरी हिस्ट्री है वह फाइलोजेनी कहलाती है। और every species found in the earth due to the various changes cause earlier to the other species, के हमारे अर्थ पे जितनी भी अलग अलग स्पीसीज़ पाई जाती है, माना जाता है कि पहले वो एक एक जैसे ही थे, लेकिन बाद में उनमें कई प्रकार के चेंज हुए और वह नई स्पीसीज़ में कन्वर्ट हो गए। And it can be studied by the study of DNA. और कह सकते हैं कि फाइलोजेनी में हम सही तरीके से डीएनए की भी स्टडी करते हैं। और डीएनए की स्टडी करने से हमको ये चीज़ पता चलती है कि सभी, चाहे जितने प्लांट है या एनिमल है, सभी के अंदर डीएनए पाया जाता है, जिससे ये प्रमाणित होता है कि हो सकता है कि जीवन की उत्पत्ति जो है, लाइफ जो ओरिजिनेट हुई थी अर्थ पे, वह पहली बार एक ही एनिमल से हुई होगी या कह सकते हैं ऑर्गेनिज्म से हुई होगी। नेक्स्ट बात आती है फॉसिल्स की, कि फॉसिल्स क्या होते हैं। फॉसिल्स एक टाइप के नेचुरली प्रिजर्व्ड रिमेन पार्ट होते हैं जो प्लांट और एनिमल के हो सकते हैं। कि माना जाता है कि हमारे अर्थ में पहले बहुत सारे एनिमल भी थे, प्लांट भी थे जो मिट्टी के अंदर दब गए, लेकिन अब जब हम खुदाई करते हैं तो खुदाई करने के दौरान हमको उनके कोई रिमेन पार्टिकल्स मिलते हैं तो उन्हीं को हम फॉसिल्स कहते हैं, जिसके बारे में हमको, जिससे ही हमको पता चला कि पहले के टाइम में डायनासोर भी थे, क्योंकि उस टाइम कोई इंसान नहीं था। हमने जब खुदाई की तो हमको उनकी हड्डियाँ मिली, उनके फॉसिल्स मिले, जिससे हमको पता चला कि इतनी बड़ी-बड़े डायनासोर भी अर्थ पे मौजूद थे। अगली बात करते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन्स के बारे में, कि ऐसे ऑर्गन जो हमारी बॉडी में होते हैं लेकिन उनका कोई फंक्शन नहीं होता, उनको कहते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन। और ये जो है हमारे बॉडी में बने हुए रहते हैं लेकिन इनका कोई फंक्शनल यूज़ नहीं होता। ह्यूमन की बॉडी की बात करें तो उसमें एक तो अक्ल दाढ़ होती है, विजडम टीथ होते हैं, और अपेंडिक्स जो है वह एक टाइप के वेस्टिजियल ऑर्गन है। याद रखना इसकी डेफिनेशन क्या, कि ऐसे ऑर्गन जिसका कोई यूज़ नहीं है, कोई फंक्शन नहीं है, लेकिन तो भी हमारी बॉडी के अंदर बने हुए हैं, उनको कहते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन। अगली जो टॉपिक है हमारा वह है physical theory of origin of life, जिसमें आता है मिलर का एक्सपेरिमेंट। है क्या, जरा देखें कि 1953 में स्टैनले मिलर ने supported the idea of Oparin and Haldane by publishing an article possibility of amino acid production in the initial stage of earth की ओपेरिन और होल्डन ने एक पब्लिकेशन किया था, उसमें उन्होंने बताया था कि हमारी जो शुरुआती पृथ्वी थी, अर्थ थी, उसके ऊपर सबसे पहले अमीनो एसिड ही बने थे। उसको स्टैनले मिलर ने एक एक्सपेरिमेंट करके प्रूफ करके बताया था। Miller made an electric discharge apparatus to do this experiment. उन्होंने एक ऐसा ही इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज एपरेटस बनाया जिसमें उन्होंने यह एक्सपेरिमेंट किया था। उन्होंने अपने इस एपरेटस में क्या किया था कि वाटर, मीथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन, उसमें मीथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन को टू वन टू के रेशियो में लिया और साथ में पानी डाल दिया। वापस एक मिनट, उन्होंने अपना एक एपरेटस बनाया था जिसमें एक राउंड बॉटम फ्लास्क था। उस फ्लास्क के अंदर उन्होंने पानी डाला और पानी के बाद में मीथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन को two ratio one ratio two के अंदर उन्होंने डाला। उनका एपरेटस ये कुछ इस तरीके का था। उन्होंने कांच के दो फ्लास्क लिए थे, एक में पानी लिया था, एक में तीन गैसेस को डाला था। और गैस कौन सी थी? अमोनिया, ये मीथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन गैस। और इन गैस को डालने के बाद दोनों को एक कांच के पाइप के ज़रिए जोड़ दिया। कांच के पाइप के ज़रिए जोड़ दिया क्योंकि उनको पता था कि इनिशियल स्टेज में अर्थ पे केवल पानी था और उनके अलावा ये तीन गैसें थी। और उन्होंने ये देखा कि इनिशियल स्टेज में क्या है कि जो अर्थ है बहुत गर्म थी। गर्म होने के कारण जो पानी था वह हमेशा भाप के तौर पे हमको मिलता था, स्टीम की फॉर्म में ही मिलता था। तो उन्होंने क्या किया कि नीचे इस पानी को गर्म करना शुरू किया। तो जैसे ही गर्म करना शुरू किया तो ये भाप की फॉर्म में, स्टीम की फॉर्म में इस पाइप में घूमता रहा और इस तरीके से ये कंप्लीट घूमता रहा। उनको पता था कि इनिशियल स्टेज में जब भाप के तौर पे पानी होता है तो वहाँ पे बारिश भी होती थी। तो बारिश होने के लिए उन्होंने वहाँ पे एक कंडेंसर लगाया। वो क्या करता था कि जब पानी भाप के फॉर्म में यहाँ पे आता तो उसको ठंडा करता था और ठंडा करने के कारण क्या होता कि वो वापस लिक्विड फॉर्म में आके जमा होता है यहाँ पे और यहाँ पे वापस गर्म होके ऊपर की तरफ ये चला जाता और ये कंटिन्यू प्रोसेस चलती रहती। उन्होंने देखा कि इनिशियल स्टेज में जब बारिश होती थी तो बिजली भी कड़कती होगी, तो बिजली के कड़कने की स्थिति को बनाने के लिए उन्होंने ऊपर की तरफ दो इलेक्ट्रोड लगा दिए और इलेक्ट्रोड को जब आपस में टच कराया तो चिंगारी पैदा हुई और इस चिंगारी को ही कहते हैं स्पार्क डिस्चार्ज। इसी के कारण इस एपरेटस का क्या नाम पड़ा? स्पार्क डिस्चार्ज एपरेटस। और ये प्रोसेस वो कंटिन्यू करते गए। क्या किया उन्होंने? वापस कांच के दो फ्लास्क लिए, एक के अंदर उन्होंने गैसेस को डाला और सेकंड के अंदर पानी को डाला। पानी को उन्होंने उबाला। उबालने के कारण जो पानी था वह स्टीम की फॉर्म में घूमने लगा उस पूरे एपरेटस में।
और साथ में उन्होंने एक कंसेन कंडेंसर भी लगाया जो क्या करता था, पानी को वापस ठंडा करता था, क्योंकि पहले के टाइम में इनिशियल स्टेज में अर्थ पे बारिश भी होती थी और अर्थ पे पहले इनिशियल स्टेज में बिजली भी कड़कती थी। इस स्टेज को बनाने के लिए उन्होंने इसके अंदर क्या है कि दो आ, कह सकते हैं इलेक्ट्रोड जोड़े थे जिससे वहाँ पे बिजली कड़कने की स्थिति को पैदा कर सके। ये प्रोसेस वो कंटिन्यू करते रहे, पानी को गर्म करते रहे, वापस ठंडा करते रहे और लगातार उन्होंने सात दिनों तक, सेवन डेज़ तक ये एक्सपेरिमेंट किया था। और सेवन डेज़ के बाद में उन्होंने जब इस इस एपरेटस को देखा तो देखने के बाद नीचे की तरफ उनको एक रेड कलर का लिक्विड मिला और ये रेड कलर का जो लिक्विड जो था उन्होंने उसको निकाल के चेक किया तो उसके अंदर वो देख के हैरान हो गए क्योंकि उसके अंदर एमिनो एसिड था। एमिनो एसिड एक डीएनए का पार्ट होता है। इसका मतलब है कि अगर ये एक्सपेरिमेंट करते तो नो डाउट इसमें सबसे पहले वायरस और वायरस के बाद में यूनिसेलुलर एनिमल भी बन सकते थे। तो इससे प्रूफ हो गया कि हमारे अर्थ पे जो जीवन बना था वह कह सकते थे नॉन लिविंग चीज़ों से ही बना था, कि उन्होंने नॉन लिविंग चीज़ों से एक ऑर्गेनिक कंपाउंड को बना दिया था, जो था मिलर का एक्सपेरिमेंट। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। आगे की क्लास में हम इससे नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू.